नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Spoken English Class-6 में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पास्ट में किसी चीज़ पे अपना पोजीशन बताने के लिए, अपना अधिकार बताने के लिए, ओनरशिप या मालिकाना हक बताने के लिए या रिलेशन बताने के लिए किस प्रकार से हम सेंटेंस बनाते हैं। हेड का यूज करके सेंटेंस बनाएंगे। तो चलो देखते हैं बिना टाइम वेस्ट किए किस प्रकार से हमारा स्ट्रक्चर होगा। मेरे पास एक पेन था। हार्ड वर्ड है इसमें pen, P E N, pen. English बनाते हैं I had a pen. Next sentence देखते हैं, उसके पास एक मकान था। मकान के लिए यूज करेंगे house, H O U S E, house मतलब मकान या घर। इंग्लिश बनाते हैं ही हैड ए हाउस। उसके पास एक फार्म हाउस था। उसके के लिए यूज करेंगे they, T H E Y, they. Farm house के लिए इंग्लिश में स्पेलिंग है F A R M, farm, H O U S E, house, farm house. इसकी इंग्लिश बनाते हैं they had a farm house. Next sentence देखते हैं, मेरे पिताजी के पास एक कार थी। कार के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाएगा सी ए आर, कार। पिता के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है father, F A T H E R, father, पिता। इंग्लिश बनाते हैं my father had a car. Next sentence देखते हैं, मेरे भाई के पास एक किताब थी। किताब के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है book, B double O K, book. भाई के लिए वर्ड यूज किया जाता है brother, B R O T H E R, brother मतलब भाई। इंग्लिश बनाते हैं my brother had a book. Next sentence देखते हैं, सुरेश के एक बहन थी। हार्डवर्ड में बहन के लिए वर्ड यूज करेंगे sister, S I S T E R, sister. English बनाते हैं Suresh had a sister. Next sentence देखते हैं, मेरे पास भी एक कंप्यूटर था। हार्डवर्ड भी के लिए वर्ड यूज करेंगे also, A L S O. Computer के लिए वर्ड यूज करेंगे कंप्यूटर, स्पेलिंग होगी इसकी C O M P U T E R. English बनाते हैं I also had a computer. Next sentence देखते हैं, तुम्हारे पास एक घड़ी थी। घड़ी के लिए जो वर्ड यूज किया जाएगा वो है watch, W A T C H. English बनाते हैं you had a watch. Next sentence देखते हैं, सीता के पास एक पर्स था। पर्स के लिए वर्ड यूज किया जाएगा P U R S E, purse. Purse मतलब पर्स। इंग्लिश बनाते हैं Sita had a purse. Nisha के पास एक कंप्यूटर था। कंप्यूटर के लिए स्पेलिंग होगी वो है C O M P U T E R. English बनाते हैं निशा हैड ए कंप्यूटर। अब हम देखते हैं कि हमने किस स्ट्रक्चर का यूज किया। बार-बार आपने देखा होगा सेंटेंस में हेड आ रहा था, जब पास्ट में हम किसी चीज़ पे अधिकार बताते हैं या किसी से रिलेशन बताते हैं या अपना मालिकाना हक बताते हैं तो उसके लिए हैड यूज किया जाता है। सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या है? सबसे पहले लिखेंगे हम सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद में हमें लगाना है हैड, चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल हो, हैड ही लगेगा और उसके बाद में लगेगा नाउन। हैड यहाँ मेन वर्ब की तरह काम करता है। कुछ और सेंटेंस देखते हैं। जब सेंटेंस में कई बार किसी एडजेक्टिव का भी यूज किया जाता है, उस एडजेक्टिव को हमेशा हैड के जस्ट बाद में रखते हैं। कुछ सेंटेंस देखते हैं, उसके बाद इसका स्ट्रक्चर देखेंगे। सीता के पास एक सुंदर बैग था। सुंदर ये एडजेक्टिव है, इसके लिए इंग्लिश में वर्ड यूज करेंगे beautiful. Spelling B E A U T I F U L, beautiful. Bag के लिए वर्ड यूज किया जाएगा बी ए जी बैग, मतलब थैला या बैग। इंग्लिश बनाते हैं इसकी, Sita had a beautiful bag. Next sentence देखते हैं। मेरे माँ के पास सोने की अंगूठी थी। सोने की ये एडजेक्टिव है, इंग्लिश में इसके लिए गोल्डन यूज करते हैं। सोने की के लिए यूज किया जाएगा गोल्डन, मतलब जो सोने की बनी हुई है गोल्डन। स्पेलिंग होगी G O L D E N. और अंगूठी के लिए रिंग वर्ड है, तो रिंग की स्पेलिंग होगी R I N G ring, मतलब अंगूठी। माँ के लिए वर्ड यूज किया जाएगा mother, M O T H E R. Sentence बनाते हैं, my mother had a golden ring. Next sentence देखते हैं। उसके बाल घुंघराले थे। बाल के लिए वर्ड यूज किया जाता है hair, H A I R hair. और घुंघराले के लिए वर्ड यूज किया जाता है curly, C U R L Y, curly मतलब घुंघराले। इसका इंग्लिश बनाते हैं, ही और सी हैड कर्ली हेयर। तुम्हारे पास बड़ा मकान था। बड़ा के लिए इंग्लिश में जो वर्ड यूज किया जाता है वो है large, L A R G E. घर के लिए हाउस आ जाएगा H O U S E. English बनाते हैं इसकी, you had a large house. Next sentence देखते हैं। उसके पास एक बड़ी कार थी। बड़ी के लिए वर्ड यूज किया जाएगा big, B I G big. Car के लिए C A R car. English बनाते हैं इसकी, he had a big car. अब स्ट्रक्चर देखते हैं। सबसे पहले हमने यूज किया सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के जस्ट बाद में हमने रखा हैड, हैड के बाद में कोई भी एडजेक्टिव जो आया हो, जैसे बड़ा, छोटा, काला, गोरा, लंबा, पतला, दुबला, घुंघराले, सोने की, पीला, हरा, नीला, ये सभी चीजें क्या हैं, ये एडजेक्टिव हैं। और हेड के जस्ट बाद में हमें क्या लगाना है, एडजेक्टिव लगा देना है और उसके जस्ट बाद में हमें नाउन लगाना है। चलो एक सेंटेंस और देखते हैं। राम के पास एक लाल पेन था। लाल के लिए वर्ड यूज किया जाएगा red, R E D red, और पेन के लिए P E N pen. English बनाते हैं इसकी, Ram had a pen. Next sentence देखते हैं। सीता के पास काली गाय थी। काली के लिए वर्ड यूज किया जाएगा black, B L A C K, और गाय के लिए वर्ड यूज किया जाएगा काउ, सी ओ डब्ल्यू। अब इसकी इंग्लिश बनाते हैं, Sita had a black cow. Next sentence देखते हैं। रहीम के बहुत मित्र थे। बहुत के लिए वर्ड यूज किया जाएगा मैनी। मैनी की स्पेलिंग है M A N Y, many.
मित्र के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है friend, F R I E N D, और इसका प्लूरल बनाना है तो एस और लगा देंगे, F R I E N D S, friends. English बनाते हैं इसकी, Rahim had many friends. Next sentence देखते हैं, मेरे पास सफ़ेद कपड़े थे। सफ़ेद के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है white, W H I T E, white मतलब सफ़ेद। कपड़ों के लिए वर्ड यूज किया जाता है cloth, C L O T H E S, cloth मतलब कपड़े। इंग्लिश बनाते हैं इसकी, I had white clothes. Next sentence देखते हैं, उसके पास 200 रेशमी साड़ियां थी। दो के लिए वर्ड यूज किया जाता है two, T O W two. सौ के लिए वर्ड यूज किया जाता है hundred, H U N D R E D, hundred. रेशमी के लिए वर्ड यूज किया जाता है silk, S I L K, silk. और साड़ी के लिए वर्ड यूज किया जाता है sari, S A R double E S, saris. English बनाते हैं इसकी, she had 200 silk saris. अब देखते हैं इस प्रकार के सेंटेंस का नेगेटिव किस प्रकार से बनाते हैं। मुख्यतः इस प्रकार के सेंटेंस को तीन तरीके से नेगेटिव में बदला जा सकता है। इसके लिए हम सबसे पहला तरीका देखते हैं। एक सेंटेंस लेते हैं, मेरे पास एक कार थी, आई हैड ए कार। अब पहले तरीके से इसका नेगेटिव बनाते हैं, आई हैड नो कार। एक सेंटेंस और देखते हैं, शी हैड फाइव काउज। इसका नेगेटिव बनेगा शी हैड नो काउ। यहाँ पे जो स्ट्रक्चर हमने यूज किया वह स्ट्रक्चर था सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में हैड और हैड के बाद में नो, नो के बाद में यूज किया नाउन। अब इसी प्रकार के सेंटेंस को दूसरे तरीके से नेगेटिव में बनाते हैं। तो सबसे पहले आई हैड ए कार, इसका नेगेटिव होगा I had not any car. इस प्रकार के सेंटेंस को इसके कॉन्ट्रैक्शन में भी लिखा जाता है। कॉन्ट्रैक्शन में कैसे लिखते हैं, हैड और नॉट को जब मिक्स में लिखते हैं तो इसकी एक शॉर्ट फॉर्म बनती है, उस शॉर्ट फॉर्म का यूज करते हैं, उस तरीके से इसका नेगेटिव बनाते हैं। आई हैडंट एनी कार। इसमें सबसे पहले यूज किया गया सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में यूज किया गया हैड के साथ में दोनों को मिला के जो शॉर्ट में जो इसकी फॉर्म बनी उसे बोलते हैं हेडंट। स्पेलिंग होगी इसकी H A D N apostrophe T और उसके जस्ट बाद में हमें यूज करना है एनी, नाउन का यूज करेंगे। एक सेंटेंस और देखते हैं, शी हैड फाइव काउज। इसका नेगेटिव बनाते हैं उसी तरीके से, शी हैडंट एनी काउ। इसमें सबसे पहले हमने क्या यूज किया, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में हैड प्लस नॉट की कंस्ट्रक्शन फॉर्म और फिर यूज किया नाउन। इसको नेगेटिव में तीसरे तरीके से भी बनाया जाता है। जब तीसरे तरीके से इसको नेगेटिव में बनाते हैं तो इसके साथ में डिड का यूज किया जाता है और देखते हैं ये सेंटेंस कैसे बनेगा। जैसे पहला सेंटेंस है अपना आई हैड ए कार, इसका नेगेटिव बनेगा I didn't have any car. एक सेंटेंस और देखते हैं, she had five cows, she didn't have any cow. इसका स्ट्रक्चर देखते हैं। सबसे पहले यूज किया गया सब्जेक्ट का, सब्जेक्ट के बाद में यूज किया गया डिड, डिड के साथ में नॉट का यूज किया गया। इन दोनों को मिलाकर शॉर्ट फॉर्म बनी, उसमें इनको बोला जाता है डिडंट, और उसके बाद में यूज किया गया हैव का। यहाँ सी हो या ही हो या कोई भी सिंगुलर नाउन आता है, शुरुआत में सब्जेक्ट आता है, तो इनमें से कुछ भी यूज हो, लेकिन हम हैव का यूज करेंगे, हैज का यूज नहीं करेंगे। उसके जस्ट बाद में यूज किया गया एनी का और एनी के बाद में नाउन का, जो हमारी काउ थी। तो सेंटेंस क्या बना, she didn't have any cow. याद रखें, नेगेटिव व इंटेरोगेटिव वाक्य में जब डिड का प्रयोग किया जाता है तब हैड के स्थान पर हैव का प्रयोग किया जाता है। अब इस प्रकार के जो सेंटेंस हैं उनका एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी बना के देखते हैं। इसका इंट्रोगेटिव भी दो तरीके से बनाया जा सकता है। चलो पहले तरीके से बना के देखते हैं। आई हैड ए कार, इसका इंटेरोगेटिव बनाते हैं हैड आई ए कार। एक सेंटेंस और देखते हैं, ही हैड ए हाउस, इसका इंटेरोगेटिव बनाते हैं had he a house. Structure क्या बना, had plus subject plus noun. जो दूसरा तरीका है इसका इंटेरोगेटिव बनाने का, उसमें डिड का यूज किया जाता है। तो चलो दूसरे तरीके से बना के देखते हैं। पहला सेंटेंस लेते हैं, आई हैड ए कार, इसका इंटेरोगेटिव बनेगा did I have a car. एक सेंटेंस और लेते हैं, he had a house, did he have a house. यहाँ हैड का प्रयोग नहीं किया गया है और हैज का प्रयोग भी नहीं किया जाएगा। इस प्रकार के सेंटेंस में हैव का यूज किया जाता है। याद रखें, इंटेरोगेटिव वाक्य में सी, ही, एनी, सिंगुलर के साथ हैव का यूज किया जाता है, हैज का यूज कभी नहीं किया जाता। फ्रेंड्स, एक चीज़ का ध्यान रखें, जितनी बार बोलकर आप पढ़ेंगे आपको इंग्लिश स्पीकिंग में प्रवीणता उतनी ही शीघ्र मिलने वाली है और आपको सभी वाक्यों को बार-बार बोलना है और पढ़ना है। जितने सेंटेंस हमने बनाए हैं उन्हीं सेंटेंस तक सीमित नहीं रहना है। जितने सेंटेंस आप बना सकते हैं, बीस, तीस, पचास, सौ, इस प्रकार के सेंटेंस बनाएं और उनको बार-बार बोलने की प्रैक्टिस करें। इसी से आप अच्छे से इंग्लिश बोल पाएंगे। एक बार रूल सीख लेने से कोई भी इंग्लिश नहीं बोल पाता, उसके लिए प्रैक्टिस करनी होती है। और हमारी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप इनको बार-बार रिपीट करें, इनकी बार-बार प्रैक्टिस करें, जिससे आपके डेली रूटीन में ये आ सके। Thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।